नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन सिंह TVL Coaching के मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम कक्षा दसवीं हिंदी, कक्षा दसवीं हिंदी पाठ दस है, जिसका नाम है मछली। मछली पाठ के लेखक थे विनोद कुमार शुक्ल जी। मछली पाठ के लेखक थे विनोद कुमार शुक्ल जी। इस चैप्टर में कुल मिलाकर के 22 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट हुआ है। यदि आपके मैट्रिक के बोर्ड परीक्षा में मछली पाठ से यदि हिंदी के पेपर में आपका कोई सवाल आता है तो इन बाईसों सवाल में से अवश्य टच करेगा। तीन से चार नंबर पक्का आएगा इन बाईसों सवाल में। तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, आपको तीन से चार नंबर पक्का मिलेगा। तो देखिए इस इस चैप्टर का यानी कक्षा दसवीं पाठ दस जिसका नाम है मछली, और मछली नामक पाठ का पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है मछली पाठ के लेखक कौन थे? तो याद रखिएगा मछली पाठ के लेखक विनोद कुमार शुक्ल जी थे। याद रखिएगा मछली पाठ के लेखक विनोद कुमार शुक्ल जी थे। ठीक है, आपको याद रखना है मछली पाठ के लेखक कौन थे? विनोद कुमार शुक्ल। ठीक है, अगला प्रश्न है मछली पाठ क्या है? तो मछली पाठ ना जीवनी है ना निबंध है, क्या है? कहानी है। याद रखिएगा मछली जो पाठ है यह पाठ एक कहानी है। ठीक है, मछली नामक पाठ एक कहानी है। ठीक है, अगला प्रश्न है झील में कितनी मछलियां थी? झोले में, सॉरी झोले में, झोले में कितनी मछलियां थी? झोले में कुल मिलाकर तीन मछलियां थी। याद रखिएगा लेखक के साथ ये घटना घटित हुई है। ठीक है, जब लेखक बहुत छोटे थे तो छोटी सी आयु में इनके घर पे यह घटना घटित है हुई है। विनोद कुमार शुक्ल जी के घर पे यह घटना घटित हुई है। इन्होंने इस घटना को इस पाठ के द्वारा दर्शा दिया है। ठीक है, तो याद रखिएगा लेखक और उनके भाई संतू जिनका नाम था, वे दोनों मछली लेकर आ रहे थे। तो झोला में कुल कितनी मछली थी? तो तीन मछली थी, जिसमें से दो जिंदा थी और एक मरी हुई थी। ठीक है, अगला प्रश्न है झोले में कितनी जिंदा मछली थी? तो याद रखिएगा झोले में जिंदा मछली दो थी और मरी हुई मछली एक थी। ठीक है, झोले में कितनी मरी हुई मछली थी? तो एक, और जिंदा मछली दो, और कुल मिलाकर कितनी हुई? तो तीन। ठीक है, अगला प्रश्न है मछली कौन काट रहा था? तो मछली काटने का काम ना भग्गू को था, और भग्गू ना उस घर का नौकर था। याद रखिएगा भग्गू को मछली काटने वाला काम दिया गया था। मतलब घर में किसी दिन मछली आती थी तो उस दिन मछली कौन काटता था? भग्गू। यानी कहने का मतलब क्या, लेखक की जो पत्नी, सॉरी लेखक की जो माँ थी, लेखक की जो माँ थी ना, वह ना मछली नहीं का खाती थी। यानी उस घर में ना लेखक की माँ को मांस मछली खाना या बनाना ना बहुत ही पसंद नहीं था, लेकिन मजबूरी में बनाना पड़ता था। ठीक है, लेखिका लेखक की माँ को ना चाहते हुए मसाला पीसना पड़ता था। ठीक है, अगला प्रश्न है, संतू को कौन पकड़ रहा था? तो याद रखिएगा, संतू को भग्गू नौकर पकड़ रहा था। क्यों? क्योंकि संतू एक जिंदा मछली को लेकर भाग रहा था। क्यों भाग रहा था? कुआं में डालने के लिए, मछली को जिंदा बचाने के लिए, ठीक है। तो भग्गू उसके पीछे लग गया और मछली छीनने को दौड़ा, ठीक है। तो याद रखिएगा, संतू को कौन पकड़ रहा था? तो संतू को भग्गू नौकर पकड़ रहा था, ठीक है। अगला प्रश्न है, मरी मछली के आंख में क्या नहीं दिखती है? तो इस कहानी के आधार पर ना जो मरी हुई मछली होती है उन मछलियों के आंख में ना परछाई नहीं दिखती है। याद रखिएगा, मरी हुई मछली के आंख में परछाई नहीं दिखती है और जिंदा मछली के आंख में परछाई दिखती है, ठीक है। अगला प्रश्न है, विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कहाँ हुआ था? तो विनोद कुमार शुक्ल का जन्म छत्तीसगढ़ के राजनंद गांव में हुआ था। याद रखिएगा, विनोद कुमार शुक्ल जी का जन्म जो हुआ था छत्तीसगढ़ के राजनंद गांव में हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न है, संतू भीगने से बचने के लिए कहाँ खड़ा था? संतू जब मछली लेकर आ रहे थे ना, संतू और उनके बड़े भैया लेखक साहब जिनका नाम था विनोद कुमार शुक्ल, तो वर्षा होने लगी ना, तो ये ना घर के एक दीवार था और दीवार के ऊपर पाचिल था, वहीं पर ये छिपे हुए थे भीगने से, और झोला का मुंह ना वर्षा के सामने इस तरह किए हुए थे ताकि वर्षा की बूंदें मछली के शरीर पर पड़ेगी ना तो मछली जिंदा रहेगी, मरेगी नहीं, ठीक है। तो याद रखिएगा, संतू भीगने से बचने के लिए कहाँ खड़ा था? तो मकान के नीचे। अगला प्रश्न है, लेखक जल्दी जल्दी मछली घर क्यों ले जा रहे थे? तो लेखक जो थे ना उस समय ये बाल्यावस्था में थे, ठीक है, और ये ना और अपने भाई के साथ ना मछली को जल्दी घर ले जा रहे थे। क्यों? क्योंकि मछली को जिंदा पालने के लिए, एक जिंदा मछली को पालने के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है, पिताजी किसको मारने की बात कर रहे थे? तो पिताजी नरेन को मारने की बात कह रहे थे, बोल रहे थे कि नरेन यदि घर में आएगा तो उस साले को हाथ पर तोड़ देना, ठीक है। और किसी से कह रहे थे? तो भागु नामक नौकर से कह रहे थे पिताजी कि नरेन जब घर पर आएगा ना तो उसको मारना, ठीक है। यदि आपको समझना है इस कहानी को बढ़िया से तो आप कक्षा दसवीं के हिंदी पाठ के मछली का पूरा पढ़िए, समझिए, आपको समझ में अवश्य आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, मछली से कौन डर रहे थे? तो मछली से संतू डर रहा था। लेखक विनोद कुमार शुक्ल का छोटा भाई संतू ना मछली से डर रहा था, लेकिन जब बार बार विनोद कुमार शुक्ल जी ने कहा कि मछली को टच करो तब ये टच करता था, ठीक है। अगला प्रश्न है, किस मछली के आंखों में देखने से अपनी परछाई नहीं दिखती है? तो मरी हुई मछली के आंख में आप देखिएगा ना तो आपकी परछाई नहीं दिखेगी, और जिंदा मछली के आंख में देखिएगा तो आपकी परछाई दिख जाएगी, ठीक है। अगला प्रश्न है, मसाला कौन पीस रहा था? तो जैसा कि हमने आपको बताया कि मसाला पीसने का काम ना लेखक की माँ का था और मछली काटने का काम लेखक के के नौकर क्या था, जिसका नाम था भगु, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन ठंड से कांप रहा था? तो संतू जो था ना ठंड से कांप रहा था क्योंकि ये वर्षा में बहुत भीग गया था। अगला प्रश्न है, किसे घर में मछली या मांस बनाना अच्छा नहीं लगता था? तो लेखक की माँ को। मतलब लेखक की माँ जो थी ना शाकाहारी थी, मतलब ये नॉन वेज नहीं खाती थी, ठीक है, इसलिए इनको ना बुरा लगता था मछली बनाना या खाना। अगला प्रश्न है, परिवार के नौकर का क्या नाम था? तो इस परिवार के नौकर का नाम था भग्गू। अगला प्रश्न है, कहानीकार के छोटे भाई का क्या नाम है? तो हमने अभी आपको बताया कहानीकार थे विनोद कुमार शुक्ल और इनके भाई का नाम था भग्गू। <clears throat> सॉरी, भग्गू तो नौकर था, संतू इनके भाई का नाम था। विनोद कुमार शुक्ल के भाई का क्या नाम था? संतू। कहानीकार के छोटे भाई का क्या नाम था? संतू, ठीक है। अगला प्रश्न है, संतू मछली लेकर क्यों भागा? तो याद रखिएगा, संतू ना मछली लेकर भागा उसको कुआं में डालने के लिए, क्योंकि वे वह एक मछली को पालना चाहता था। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, सवाल है भग्गू संतू के पीछे पीछे क्यों भागा? तो मछली लेने के वास्ते ना भग्गू संतू के पीछे पीछे भागा। लास्ट क्वेश्चन है, मछली काटने का काम किसके द्वारा किया जाता था? तो मछली काटने वाला काम जो था ना वह ना भग्गू के द्वारा किया जाता था। यानी इस घर में जिस दिन मछली आती थी भग्गू उसको काटता था। तो कुल मिलाकर इस चैप्टर के बाईस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमने आपको दिखाया। तो आपने ऐसा ही हमको सपोर्ट कीजिए। और ये तो दस पार्ट था कक्षा दसवीं का, दस पार्ट था, इसका नाम था मछली। यदि आप चाहते हैं एक से लेकर नौ तक पाठों का वीडियो देखना तो आपने, आपके लिए हमने एक प्लेलिस्ट बनाया है। प्लेलिस्ट में जाइए और सारे वीडियो को देखिए, आपको उन वीडियो से बहुत ही सहूलियत मिलेगी। आप हिंदी में कक्षा दसवीं के मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में आप हिंदी में 95% मार्क्स स्कोर कीजिएगा, पक्का कीजिएगा। तो आप जाइए और सारे वीडियो को लाइन से देखिए, सुनिए और इसको, हाँ, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसको स्क्रीनशॉट ले करके आप कॉपी में नोट कीजिए, ठीक है, आपको फ़ायदा अवश्य मिलेगा। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।